प्यारे भाई बहनों, संत निरंकारी मिशन में ये गद्दी सतगुरु की होती है और सतगुरु के प्रतिनिधि इस गद्दी पर बैठ करके इस ब्रह्म ज्ञान का प्रचार प्रसार करते हैं। और संत निरंकारी मिशन में जब सत्संग होती है तो गुरु गद्दी के सामने जाकर गुरु गद्दी पर आसीन महात्मा के चरणों में सात संगत के तमाम भाई बहन महात्मा नमस्कार करते हैं। और नमस्कार जब करते हैं तो वो कुछ ना कुछ भेंट रुपए पैसे के रूप में या फिर मिठाई के रूप में या फिर किसी और रूप में भेंट करते हैं। लेकिन कई लोग ऐसे हैं, कई तो मिशन के अंदर भी हैं और कई मिशन के बाहर ऐसे लोग हैं जो कहते हैं कि निरंकारी मिशन में नमस्कार की जाती है पैसे रख करके, पैसे के बिना आप नमस्कार नहीं करते गुरु गद्दी पर, नहीं कर सकते गुरु गद्दी पर। क्या ये सच है? क्या कभी आपसे किसी ने ये कहा है कि आपके पास पैसे नहीं हैं तो आप गुरु गद्दी पर जाकर नमस्कार नहीं कर सकते? भाई मुझसे तो कभी किसी ने कहा नहीं। या किसी ने ये कहा कि यदि आपके पास पैसे हैं तभी आप नमस्कार करने जाइए, अन्यथा आप पीछे ही बैठे रहिए। क्या किसी ने ऐसा कभी कहा? नहीं कहा ना, क्योंकि मुझे कभी नहीं कहा किसी ने, तो मुझे लगता है कि आपको भी किसी ने नहीं कहा होगा। परंतु यदि किसी ने आपसे कहा है तो आप उसकी बात को बिल्कुल इग्नोर कर दीजिए, क्योंकि संत निरंकारी मिशन में ऐसा कोई ला, ऐसा कोई रूल है ही नहीं कि आप बिना पैसों के सतगुरु को नमस्कार नहीं कर सकते, बिल्कुल भी नहीं है। यदि कोई ऐसा कहता है तो वो अपने मन की बात कर रहा है, मन घड़ंत बात कर रहा है, और कहीं ना कहीं आपको उससे पूछना चाहिए कि क्या मिशन में कोई ऐसा नियम है कि आप गुरु गद्दी पर बिना पैसों के नमस्कार नहीं कर सकते। अब यदि संत निरंकारी मिशन में ऐसा कोई नियम नहीं है कि पैसों से नमस्कार करें अथवा ना करें, ऐसा कोई नियम नहीं है, तो फिर तमाम श्रद्धालु गुरु गद्दी के पास पैसे रखकर नमस्कार आखिर करते क्यों हैं? ये चला क्यों, किसने चलाया और कैसे चला? इसके लिए कभी किसी ने किसी को कहा ही नहीं। उत्तर इसका यह है कि आप पैसे रख करके नमस्कार करो। दरअसल हर व्यक्ति अपने जीवन में तरक्की चाहता है, हर प्रकार की तरक्की, धन से अमीर होना चाहता है, वो अपने कारोबार को बढ़ाना चाहता है, घर पर परिवार में सुख शांति चाहता है, रोग दोष दूर करना चाहता है, और भी तमाम तरह की समस्या जो मनुष्य के जीवन में आती हैं उन सबको दूर करने का वो तमाम प्रयास करता है। और उसे पता है कि यदि परमात्मा चाहे, यदि ब्रह्म चाहे तो उसके जीवन में सदा सुख रह सकता है और ये तमाम परेशानियां जो उसके सामने हैं, उसके जीवन में हैं, वो दूर हो सकती हैं। कैसे दूर हो सकती हैं? जैसे कि पहले कहा, यदि परमात्मा चाहे तो। हम जाने अनजाने में तमाम ऐसे कर्म कर जाते हैं जो हमारे लिए दुख का कारण बनते हैं, जिनके परिणाम स्वरूप हमारे जीवन में तमाम प्रकार की व्याधियां आती हैं और हमारे तमाम कार्य बनने से रुक जाते हैं। तो ऐसी परिस्थितियों से निकलने के लिए अब चूंकि जानते हैं ना, तमाम श्रद्धालुओं के अंदर ये श्रद्धा रहती है, जो गद्दी पर विराजमान महात्मा है ये सतगुरु का स्वरूप है और ये अगर हमें आशीर्वाद दे देंगे तो फिर हमारे तमाम रुके हुए कारज बन जाएंगे, घर के अंदर की आधियां व्याधियां रोग दोष दूर हो जाएंगे। इस कारण अपनी श्रद्धा से, अपनी मर्जी से, याद रहे कोई भी फोर्स नहीं करता उन्हें, श्रद्धालु अपनी मर्जी से अपनी कामना पूर्ति के लिए वो कुछ ना कुछ भेंट सतगुरु के चरणों में रखते हैं। उस भेंट में कई बार दुपट्टा भी होता है, उस भेंट में कई बार मिठाइयाँ भी होती हैं, उस भेंट में और भी कई चीज़ होती हैं। और पैसे से नमस्कार तो लगभग लगभग सभी करते हैं, कुछ नहीं भी करते हैं। तो जो नहीं करते पैसों से नमस्कार, तो क्या उन्हें सतगुरु स्वरूप महात्मा सतगुरु से उनके लिए अरदास नहीं करते, इस निरंकार से उनके लिए प्रार्थना नहीं करते? करते हैं, वो सारी परिस्थिति जानते हैं। उनके मुख से एक ही बात निकलती है, सबका भला करो भगवान, सबका सब विधि हो कल्याण। तो पैसों से नमस्कार करने के पीछे मिशन की तरफ से कोई ना आदेश है, ना निर्देश है, ना ही फोर्स किया जाता है, ना ही कुछ और किया जाता है। ये तो श्रद्धालु की श्रद्धा है अपने सतगुरु के प्रति कि वो तुच्छ भेंट अपने सतगुरु के चरणों में अर्पित करना चाहता है और वो कर देता है। और इस भेंट के परिणाम स्वरूप तमाम श्रद्धालुओं के रुके हुए काम मैंने बनते हुए देखे हैं, उनके जीवन में सुख आते हुए देखा है, उनके जीवन से रोग दोष दूर जाते हुए देखे हैं। और कहीं ना कहीं परिणाम यही होता है कि श्रद्धालु ने श्रद्धा से अपने सतगुरु के चरणों में मस्तक टेक दिया, अपना मत्था टेक दिया, सतगुरु का आशीर्वाद मिला, उसने कुछ ना कुछ भेंट सतगुरु के चरणों में रख दी और सतगुरु ने उस भेंट के लालच में कुछ नहीं किया। असली मायने तो श्रद्धा के हैं, वो भेंट भी श्रद्धा है भक्त की अपने सतगुरु के प्रति, और उसने अपने आप को झुकाया है, वो दीनहीन बन करके अपनी झोली खाली करके सतगुरु के चरणों में आया है और सतगुरु ने उस पर रहमत की बरसात कर दी। वो तो फिर से बताऊं, फिर से कहूं, वो तो उसने अपनी श्रद्धा, मैंने तो आज भी इस समय भी कई भाइयों बहनों को एक एक और दो दो रुपए के सिक्के नमस्कार करते हुए देखे हैं, और कई को कई को सौ सौ, दो दो सौ, पाँच पाँच सौ, दो दो हजार के नोट से भी नमस्कार करते हुए देखा है। वो तो उसकी श्रद्धा है, कोई उसे मजबूर थोड़ी कर रहा है, कोई उसे आदेश थोड़ी कर रहा है, और कोई ये भी नहीं कह रहा अगर कोई खाली हाथ नमस्कार करने जाता है, उसके पास कुछ होता नहीं, वो भेंट नहीं भी करता, तब भी उसे ये थोड़ी कहा जाता है, ये थोड़ी कहा जाता है कि तुम खाली हाथ नमस्कार क्यों कर रहे हो। बिल्कुल नहीं, जरा सा भी डाउट मत रखना कि आप पैसों से ही नमस्कार करेंगे तभी सतगुरु खुश होंगे। ये तो आपकी श्रद्धा पर रीझते हैं, श्रद्धा पर इन्हें आपकी भेंट से कोई मतलब नहीं है। आप जो भेंट इनके चरणों में रखते हैं, ये तो कई गुना करके आपको वापस कर देते हैं। राम ही केवल प्रेम प्यारा, जान ले कोई जानन हारा। सतगुरु तो स्वयं मायापति हैं, इन्हें किसी की माया की कोई आवश्यकता नहीं है। ये तो संतों की श्रद्धा है, ये तो भक्तों की, ये तो श्रद्धालुओं की श्रद्धा है कि वो इनके चरणों में कोई भेंट करना चाहते हैं। मैं बार-बार इसी बात को इसलिए रिपीट कर रहा हूं ताकि ये बात अच्छी तरह से बैठ जाए कि कोई भी अगर ये कहता है कि संत निरंकारी मिशन में गुरु गद्दी पर पैसे क्यों चढ़ाए जाते हैं, तो आप उनसे सीधा कह सकते हैं कोई बंधन नहीं है, कोई आदेश नहीं है, कोई निर्देश नहीं है, कोई भी नहीं कहता कि पैसे चढ़ाओ। ये तो हमारी श्रद्धा है कि हम सतगुरु ने हमें इतनी बड़ी दौलत बख्शी है, ब्रह्म का ज्ञान दिया है, तो हम तो श्रद्धा बस, बल्कि कुछ सतगुरु से वापस लेने के लिए, कुछ सतगुरु से पा-, पाने के लिए हम उनके चरणों में कुछ भेंट रख देते हैं, हमें कोई फोर्स नहीं करता। और Yehi Such है इस मिशन का। नमस्कार मेरी श्रद्धा है मेरे सतगुरु के लिए, नमस्कार मेरा विश्वास है मेरे सतगुरु के लिए कि मेरे जीवन में जो कमी है, जो मुझे चाहिए, मैं सतगुरु को कुछ भेंट करूं तो सतगुरु मुझे बदले में दे देंगे कई गुना करके। ये मेरी श्रद्धा है, ये मेरी आस्था है, ये मेरा सतगुरु के प्रति प्रेम है। प्रेमी प्रेमी अपने प्रेमी को क्या कुछ भेंट नहीं करना चाहता। हम तो दो रुपये, चार रुपये, दस रुपये, पचास, सौ रुपये इनके चरणों में इसलिए भेंट करते हैं कि ये हमसे खुश हो जाएं। इसके पीछे और कोई मकसद नहीं है, कोई उद्देश्य नहीं है कि हमें फोर्स किया गया हो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। डाउट मन से निकाल दीजिए, बिल्कुल निकाल दीजिए और उन्हें जवाब दे दीजिए जो आपसे इस बारे में कोई सवाल करते हैं। इस वीडियो पर आप अपने विचार कमेंट में रखिएगा जरूर और अपने निरंकारी भाइयों में इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। चैनल पर यदि नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। इन्हीं शब्दों के साथ आप सभी को जय हिंद, नमस्कार और प्यार भरी धन्यवाद।